नमस्कार साथियों, आज मैं आपके लिए लाया हूँ भारत के महान उपन्यासकार प्रेमचंद की अमर कहानी पंच परमेश्वर। जुम्मन शेख और अलगू चौधरी बचपन से दोस्त थे। दोनों को एक दूसरे पर पूरा भरोसा था। वे साथ खाते पीते नहीं थे, धर्म भी अलग थे, केवल विचार मिलते थे। यही उनकी मित्रता का आधार था। जुम्मन की एक बूढ़ी मौसी थी, उनके पास थोड़ी सी ज़मीन जायदाद थी। जुम्मन ने उन्हें फुसला कर जायदाद अपने नाम लिखवा ली। जब तक दान पत्र की रजिस्ट्री नहीं हुई थी, खाला का खूब आदर होता था। रजिस्ट्री होते ही सब कुछ बदल गया। अब खाला को सूखी रोटी और कड़वे बोल ही सुनने को मिलते थे। कुछ दिन तक खाला जान ने सुना और सहा। जब और न सह सकी तो जुम्मन से बोली, बेटा, मुझे हर महीने कुछ रुपये दे दिया कर, मैं अलग खा पका लूँगी। जुम्मन ने रुपये देने से मना कर दिया। इस पर खाला बिगड़ गई। उन्होंने पंचायत करने की धमकी दी। पढ़ा लिखा होने के कारण जुम्मन का बहुत मान था। वह जानते थे कि जीत उन्हीं की होगी। हंसकर बोले, ज़रूर करो। कई दिनों तक बूढ़ी खाला हाथ में लकड़ी लिए घर घर घूमी। सब लोगों से पंचायत में आने के लिए कहा। किसी ने हाँ हूँ करके टाल दिया तो किसी ने उल्टे उन्हें ही गालियाँ दी। चारों ओर से घूम घाम कर बेचारी अलगू चौधरी के पास गई। अलगू से भी पंचायत में आने के लिए कहा। अलगू बोला, आ तो जाऊँगा पर मुँह न खोलूँगा। जुम्मन से मेरी पुरानी दोस्ती है, उससे बिगाड़ नहीं कर सकता। इस पर खाला बोली, बेटा, क्या बिगाड़ के डर से ईमान की बात न कहोगे? खाला चली गई, पर अलगू बहुत देर तक यही बात सोचता रहा। शाम के समय पेड़ के नीचे पंचायत बैठी। खाला ने पंचों को अपना दुख सुनाया और न्याय मांगा। वे पंच का फैसला मानने को तैयार थे। फिर सरपंच बनाने की बारी आई। पूछने पर जुम्मन बोले, खाला जिसे चाहे उसे बनाए, मैं भी पंच का फैसला मानने को तैयार हूँ। तब खाला ने अलगू को सरपंच बनाया। जुम्मन खुश हो गए। अब तो जीत उन्हीं की होनी थी, पर अलगू कतराने लगे। तब खाला बोली, बेटा, दोस्ती के लिए कोई अपना ईमान नहीं बेचता। पंच न किसी के दोस्त होते हैं न दुश्मन। पंच के दिल में खुदा बसता है। उनके मुंह से जो बात निकलती है वह खुदा की तरफ से निकलती है। अलगू चौधरी सरपंच हुए। खाला और जुम्मन अब उनके लिए एक समान थे। अब जुम्मन ने अपनी बात पंचों से कही, खाला की जायदाद से मुझे ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता, इसलिए मैं उन्हें हर महीने खर्च नहीं दे सकता। फिर इस तरह की कोई लिखा पढ़ी भी तो नहीं हुई थी।
इस बात पर अलगू जुम्मन से सवाल जवाब करने लगे। जुम्मन हैरान थे। फिर अलगू ने फैसला सुनाया, खाला को खर्च देने लायक लाभ तो जायदाद से हो ही जाता है। अगर जुम्मन खर्च नहीं देंगे तो दान पत्र की रजिस्ट्री रद्द कर दी जाएगी। फैसला सुनकर जुम्मन दंग रह गए। क्या यही कलयुग की दोस्ती है? जिस पर भरोसा था उसी ने समय पड़ने पर धोखा दिया। सब लोग अलगू की सच्चाई की तारीफ करने लगे। इसी का नाम पंचायत है। दूध का दूध, पानी का पानी कर दिया। इस फैसले ने अलगू और जुम्मन को दुश्मन बना दिया। सच के एक झोंके ने दोस्ती की जड़ हिला दी। जुम्मन हर समय बदला लेने की सोचने लगे। शीघ्र ही उन्हें यह अवसर मिला। पिछले साल अलगू मेले से बड़े बड़े सींगों वाले एक जोड़ी बैल खरीद लाया था। पंचायत के एक महीने बाद ही एक बैल मर गया। अब एक बैल से क्या होता, सो अलगू ने उसे गांव के बनिए समझू साहू को बेच दिया। साहू ने डेढ़ सौ रुपये में बैल खरीद लिया। एक महीने बाद दाम चुकाने की बात हुई। समझू साहू गांव से गुड़ घी लाद कर मंडी ले जाते थे, फिर मंडी से तेल नमक लाकर गांव में बेचते थे। नया बैल पाया तो दिन में तीन चार चक्कर लगाने लगे। पशु के साथ पशु का सा बर्ताव किया, न ठीक से चारा दिया न पानी ही। आखिरकार एक दिन कोड़े की मार खाते खाते बैल जो गिरा, फिर कभी न उठा। कई महीने बाद अलगू बैल के दाम मांगने गए। समझू साहू और उनकी पत्नी ने उन्हें बहुत डांटा। मरा सा बैल दिया था, उस पर दाम मांगने चले हैं, यहाँ तो जन्म भर की कमाई लुट गई। अलगू डेढ़ सौ रुपये गंवाना न चाहते थे। लोगों ने उन्हें पंचायत करने को कहा, वे मान गए। पंचायत की तैयारी हुई। तीसरे दिन शाम को उसी पेड़ के नीचे पंचायत बैठी। समझू साहू ने जुम्मन शेख को सरपंच बनाया। अलगू निराश हो गए, पर कुछ बोले नहीं। सरपंच बनते ही जुम्मन में जिम्मेदारी आ गई। वे न्याय और धर्म के आसन पर बैठे थे। यह समय निजी बदला लेने का नहीं था, उन्हें केवल सच ही बोलना चाहिए। पंचों ने समझू साहू और अलगू चौधरी से सवाल जवाब किया। अंत में जुम्मन ने फैसला सुनाया, जब बैल खरीदा गया था तब वह बीमार नहीं था। समझू साहू की लापरवाही और अत्याचार के कारण ही वह मारा गया। समझू साहू अलगू चौधरी को बैल के पूरे दाम दे। अलगू चाहे तो दाम कुछ कम कर सकते हैं।
अलगू खुशी से झूम गए, उठ खड़े हुए और ज़ोर से बोले, पंच परमेश्वर की जय। थोड़ी देर बाद जुम्मन अलगू के पास आए, गले लिपट कर बोले, आज पता चला कि पंच न किसी का दोस्त होता है न दुश्मन। पंच में तो परमेश्वर वास करते हैं। अलगू रोने लगे, दिल का मैल धुल चला था, मित्रता की मुरझाई हुई लता फिर से हरी हो गई। यदि आपको ये कहानी पसंद आई हो तो इसे शेयर करें और लाइक करें। धन्यवाद, नमस्कार।